हेलो फ्रेंड्स, आज मैं मूंगफली और गुड़ की चिक्की बनाने की रेसिपी आपसे शेयर करूंगी, जिसे आप घर पर बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे। तो आप देख सकते हैं कितना ये शाइनी बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए इस चिक्की को बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। mungfali Ki Chikki बनाने के लिए हमने यहाँ मूंगफली ले लिया है। इसको अच्छे से बीन के साफ़ कर लेना फ्रेंड्स। और हमने यहाँ एक कप मूंगफली लिया है, ये पूरा एक कप भर के लिया है। तो और भी मूंगफली मैं लूँगी, आपको जितना बनाना है उस हिसाब से मूंगफली की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मेजरिंग के लिए घर का आप कोई कटोरी कप ले सकते हैं, ग्लास भी ले सकते हैं, जिससे सारी चीज़ें नाप के लेना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ डेढ़ कप मूंगफली के दानों को लिया है और वज़न से बताऊँ तो ये 250 ग्राम है, यानी 250 ग्राम हमने मूंगफली ले लिया। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे इसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखिएगा कि फ्लेम बिल्कुल हाई मत करिएगा, नहीं तो ऊपर से ये जल जाएगा, अंदर से कच्चा रहेगा। एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको धीमे धीमे आंच पर अच्छे से रोस्ट करना है। और इसको रोस्ट करने में करीब पाँच से सात मिनट लग गए हैं। तो ये देखिए, अब इसमें हल्की हल्की क्रैक्स आने लगी है, तो मूंगफली हमारी बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। यहाँ देखिए, बिल्कुल ये जला नहीं है और ऊपर से भी आप छिलका भी देख रहे हैं कि ये जला नहीं है, लेकिन बहुत अच्छे से अंदर से ये रोस्ट हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे अब इसका छिलका जो है रिमूव करना है। तो इसके लिए हमने ले लिया है एक टावल। फ्रेंड्स, आप खुरदरी चीज़ को लें जिससे इसका छिलका बहुत इजीली निकल जाएगा। बिल्कुल जैसे मार्केट से हम लाते हैं बिना छिलके की मूंगफली, उस तरीके से ये छिलका इसका निकल के और ये एकदम बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। तो इसको टावल से ऐसे रगड़ते हुए इसका छिलका हम हटा लेंगे। ये काम गरम मूंगफली को के साथ ही करना है, ठंडी हो जाएगी तो थोड़ा निकालने में इसका छिलका दिक्कत होगा। तो छिलका अब अच्छे से निकल चुका है। तो अब हम इसे रिमूव कैसे करेंगे, तो इसके लिए मैंने छन्नी ले लिया है और इसमें पूरा ही मूंगफली डाल देंगे। इससे क्या होगा, जब हम सेक करेंगे तो सारा छिलका नीचे गिर जाएगा और इसे हम एक जगह आसानी से हटा सकते हैं। वैसे जब हम किसी बर्तन से इसको उछाल के इसका ये छिलका रिमूव करते हैं तो बहुत दूर तक फैलता है, पूरा घर गंदा सा हो जाता है। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल एकदम क्लीन ये दाना मिल गया है। तो अब फिर से हम चलते हैं गैस की तरफ और अब हम ले लेंगे एक कप गुड़।
ये गुड़ हमने बहुत अच्छे से क्रश कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो पैन में इसको पूरा डाल देना है और थोड़ा सा हम दो से तीन चम्मच पानी डाल देंगे। इससे गुड़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज जो हम चिक्की बनाएंगे बिल्कुल मार्केट जैसे बनाएंगे। तो मार्केट में जो चिक्की मिलती है कहते हैं गुड़ की चिक्की है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चीनी ज़रूर ऐड करते हैं। तो मैंने यहाँ आधा कप चीनी और ले लिया है, यानी जिस कप से हमने मूंगफली लिया है उसी कप से हमने चीनी और गुड़ लिया है। तो एक कप मूंगफली, आधा कप चीनी, डेढ़ कप हमारा ये मूंगफली का दाना था। तो जितना हमने मूंगफली लिया था उतना ही इसमें मीठा डालना है। इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ऐसे मेल्ट कर लेना है। अभी इसमें आप देख रहे हैं कि गुड़ जो होता है उसमें थोड़ी बहुत इम्प्योरिटी होती है, तो इसे अगर जो हम रिमूव नहीं करेंगे तो मुंह में लगेगा तो स्वाद बिल्कुल बिगड़ जाएगा। तो अब हम इसे छान लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक बाउल ले लिया है और इसमें इस सारे मिक्स को डाल देंगे, यानी जो हमने चीनी और गुड़ को मेल्ट किया है अच्छे से छन्नी में डाल के छान लेना है। इससे जो इम्प्योरिटी है निकल जाएगी, बिल्कुल क्लीन हमें ये गुड़ का पेस्ट मिल जाएगा। ये देखिए इम्प्योरिटी आप देख सकते हैं। इसे अब हम फेंक देंगे और जो ये गुड़ की चाशनी है इसे फिर से पैन में अब पूरा डाल देंगे। बाउल को साफ़ करने के लिए आप पानी का यूज मत करिएगा, उसको स्पैचुला से अच्छे से साफ़ करके पूरा जो ये मेल्ट किया हुआ गुड़ है पैन में डाल दीजिएगा। पानी डालेंगे तो इसको पकाने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये देखिए गुड़ की कंसिस्टेंसी अब एकदम बिल्कुल चेंज होने लगी है। इसमें थोड़े जो छोटे बबल थे वो अब बड़े हो गए हैं। इसमें फ्लेवर के लिए हम केवड़ा एसेंस ऐड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं या बिना इसके भी, बिना फ्लेवर के भी बना सकते हैं, क्योंकि गुड़ का खुद का एक फ्लेवर होता है। तो इसे पकाते हुए हमें कम से कम पाँच मिनट लगे हैं एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो इसे अब पहले चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा मैंने पानी ले लिया है एक प्लेट में और इसमें दो से तीन ड्रॉप डालेंगे और इसे उठाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ये खिंचा खिंचा है, तो यानी अभी जो हमारा ये गुड़ है परफेक्ट नहीं है। तो फिर से हम इसमें इसको डाल देंगे और इसको एक से दो मिनट और पका लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल हाई नहीं करना है, कंटिन्यू स्टर करते रहना है। फिर से हम चेक कर लेते हैं। झाग देख रहे हैं, झाग ये बदल गया है, बिल्कुल गाढ़ा फोमी बन गया है ये। तो अब इसे हम जब तोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं बिल्कुल कांच के जैसे ये टूट रहा है। तो बस ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया है। तो अब गैस का फ्लेम हम बंद करने से पहले इसमें डालेंगे आधा नींबू का जूस।
इससे क्या होगा, गुड़ में क्रिस्टल नहीं बनेंगे और थोड़ा सा गुड़ का कलर भी साफ़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं अभी डार्क दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा ये साफ़ हो जाएगा क्योंकि जैसे जैसे गुड़ पकता है कलर डार्क होते जाता है। तो गुड़ को हमने अच्छे से नींबू डालने के बाद 10 से 15 सेकेंड तक पका लिया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो बंद करने के बाद हम फटाफट जो मूंगफली का छिलका रिमूव करके रखे हैं इसको ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम हमने यहाँ बंद कर दिया है और इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये काम जो है हमें फटाफट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ एक बात बता दूँ कि पहले से मैंने एक बटर पेपर पर घी से अच्छे से ग्रीस करके रख लिया है। आप अगर जो इसे थाली में ट्रांसफ़र करें या किसी चकले पर तो उसे पहले घी से अच्छे से ग्रीस कर लें, जिससे ये चिपकेगा नहीं। ये काम आपको पहले कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने घी से बटर पेपर को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो अब इस पर ये जो सारा चीनी और गुड़ और ये मूंगफली का मिक्स है इस पर डाल देंगे। ये काम आपको बहुत जल्दी में करना है, नहीं तो बहुत जल्दी ये हार्ड हो जाता है, जिससे आप इसे शेप नहीं दे पाएंगे। तो अब हम इसे थोड़ा सा दबा के एक पास कर लेते हैं, गोल शेप में कर लेंगे इसको ऐसे दबाते हुए। ये देखिए, जिसे जो आगे हम काम करेंगे इसको पतला करेंगे यानी फ्लैट करेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा। तो अब हम ले लेंगे बेलन और बेलन को भी अच्छे से घी से ग्रीस कर लेना है। आप चाहें तो रिफाइंड तेल से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं और इसको बेलते हुए ऐसे बड़ा कर लेना है। जितना आपको मोटा पतला करना है उस हिसाब से आप इसको बेल के मोटा पतला कर सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल एकदम शाइनी हमारी ये चिक्की बनके तैयार हुई है। तो अभी ये गरम है, इसे गरम में ही काट के शेप दे देना है। तो मैंने यहाँ नाइफ़ ले लिया है और इसे फटाफट इसके साइडों को पहले काट के निकाल देंगे। इसे चौकोर शेप में बना लेंगे और अब हमें जितना बड़ा छोटा इसके पीस करना है उस हिसाब से हम इसको काट लेंगे। आप चाहें तो इसे बड़ा भी इसका पीस बना सकते हैं। थोड़ा सा भी इसे ठंडा हो जाने देते हैं क्योंकि अभी गर्म है ये। तो अब ये ठंडा हो गया, अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट चिक्की हमारी बनके तैयार हुई है। एक एक पीस हम निकाल देंगे। ये देखिए खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत हेल्दी भी है क्योंकि हमने गुड़ से इसको बना के तैयार किया है। तो ये देखिए ऐसे ही सारा चिक्की हम इसमें से निकाल लेंगे। अभी ये थोड़ी सी गर्म है तो ईज़िली निकल भी जा रही है, नहीं तो ये बहुत हार्ड हो जाएगी। अभी इसमें जो सॉफ्टनेस है वो अभी है, तो थोड़ा गर्म रहे तभी आपको इसको रिमूव कर लेना है उससे बटर पेपर से। तो अब हम इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि कितना ये क्रंची और क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है। तोड़ने वाला मेरा वीडियो कट गया है, जिसमें मैं तोड़ के दिखाई हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. जय श्री हरि।